AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि AGTA latest update today, तो ये हाँ आज की ही खबर है। 5000 से अधिक पदों पर हो सकती है भर्ती। खबर आज कृषि निदेशालय से। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि प्रतियोगी छात्रों, कृषि प्रतियोगी छात्रों में अग्रणी छात्र रहे आपके अभिनव मिश्रा जी और निखिल शुक्ला जी, दोनों लोग जो है आज कृषि निदेशालय गए। क्योंकि अभी 1 दिसंबर को कृषि मंत्री जी ने मीटिंग जो लिया था उसके आधार पर ये जानना चाहे कि आखिर में हो क्या रहा है। तो जो वहाँ की अपडेट है वो अपडेट आपके सामने रखते हैं। चलिए देखते हैं क्या है अपडेट। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको कोई भी upsssc से रिलेटेड अपडेट हो वो आप तक पहुंचती रहे। जो पहुंचेगी वो ऑथेंटिक अपडेट होगी आपके पास। और अपने प्रतियोगी मित्रों को भी शेयर करना न भूलें। चलिए देखते हैं। देखिए, सबसे बड़ी अपडेट जो है ये है कि अगर हम पहली बात करें जो वहाँ से मैंने निकल के आया, अभिनव मिश्रा जी और निखिल शुक्ला जी आज कृषि निदेशालय पहुँचे, तो वहाँ उनकी जो वार्ता हुई योगेश प्रताप सिंह जी द्वारा, जो कि ग्रुप सी मीन्स समूह ग की भर्ती का कार्यभार देखते हैं कृषि निदेशालय में, उन्होंने क्या-क्या बातें किया उसको आपके समक्ष रखते हैं। पहली बात तो ये कि 906 अभ्यर्थियों का सत्यापन के लिए जो डाटा कृषि निदेशालय को प्राप्त हुआ था, कहने का मतलब 906 अभ्यर्थियों का डाटा जब यूपीपीएससी से, यूपीपीएससी प्रयागराज से जो है कृषि निदेशालय को प्राप्त हुआ था, आज वो वेरीफाई हो चुका है, मीन्स सत्यापित करके आज वह डीडी लखनऊ के द्वारा भेजा जा रहा है। ठीक है, पहली बात तो ये स्पष्ट हुई कि 906 अभ्यर्थियों का सत्यापन के लिए जो डाटा कृषि निदेशालय को प्राप्त हुआ था, आज वह डीडी लखनऊ के द्वारा भेजा जा रहा है। कहाँ? यूपीटीपीएससी को। दूसरी बात, कृषि निदेशालय में ग्रुप सी की भर्ती का कार्य देख रहे योगेश प्रताप सिंह जी द्वारा यह बताया गया कि समस्त रिक्त पदों मीन्स अभी तक जो भर्ती आनी थी वो 3446 पदों की थी, और चूंकि अभी इसके पहले भी अभिनव मिश्रा जी ने जब मुलाकात किया था सचिव जी से यहाँ यूपी ट्रिपल एस सी में, तो उन्होंने नए अधियाचन की बात किया था कि पदों को बढ़ाकर भर्ती की बात है, इसीलिए कुछ मामला उलझा हुआ है। और आज वो बिल्कुल ही स्पष्ट है। यहाँ योगेश प्रताप सिंह जी द्वारा ये बताया गया कि अठारह पदों की आरक्षण सहित सूची जो है वह यूपी ट्रिपल एस सी को 10 दिसंबर से पहले उपलब्ध करवा दिया जाएगा। कहने का मतलब 3446 और अठारह और, ठीक है। और जो 906 अभ्यर्थियों को तो मान लीजिए सम्मिलित हैं, उनकी बात छोड़ दी। पदों की बात की जाए तो 3446 पद और अठारह लगभग ये। सेकंड बात यह है कि ई अधियाचन उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पहुंचने के बाद कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती का विज्ञापन पेट 2022 से ही आएगा। ये प्लस बात है कि माने ऐसा नहीं है कि यह वैकेंसी अगले पेट का इंतजार करेगी, ये पेट 2022 पर ही आएगा। अब इन बातों से जो कंक्लूजन निकलता है कि यह स्पष्ट होता है कि अब कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती का विज्ञापन 5000 से ज्यादा पदों पर अर्थात बावन सौ से चौवन सौ के बीच रहेगा। यहाँ थोड़ा टाइपिंग में गड़बड़ है, ठीक है। तो कृषि प्राविधिक सहायक मीन्स AGTA की जो भर्ती की विज्ञप्ति है वो बावन सौ से चौवन सौ के बीच रहने वाली है, ठीक है। अभी आपको बताएं कि एक तारीख मीन्स एक दिसंबर को कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही जी ने कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती के विज्ञापन को जल्द निकालने के लिए निर्देश दिए। और निर्देश कब दिए उन्होंने, इसके लिए जो है शुक्रवार की शाम को अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष प्रबीर कुमार और सचिव अवनीश सक्सेना, कृषि निदेशक राजशेखर समेत जो है अन्य जो विभागीय अधिकारी थे उनके साथ बैठक किया। और बैठक में उन्होंने यह स्पष्ट किया कि विज्ञापन जो है बहुत जल्द से जल्द समस्त बाधाएं जो भी हों इसकी वो निस्तारित करके और जो रिक्त पद हों अब तक के उनको इसमें जोड़कर नया विज्ञापन जो है पेट 2022 के आधार पर ही निकाला जाए। और ये देखिए पेपर न्यूज़ भी है, कल की ही थी।
कि कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती का विज्ञापन जल्द निकालने के लिए निर्देश दिए। विज्ञापन जारी होने में हो रहे विलंब को लेकर कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने शुक्रवार की शाम अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष प्रवीर कुमार, सचिव अवनीश सक्सेना एवं कृषि निदेशक राजशेखर समेत विभागीय अधिकारियों के साथ बैठक की। इसमें विज्ञापन के लिए अब तक की प्रगति रिपोर्ट के साथ सभी बाधाओं को निस्तारित कर रिक्त पदों को जोड़कर नया ई अधियाचन भेजने के निर्देश दिए गए। कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती का विज्ञापन पिछले 11 माह से लंबित है। इस दौरान आयोग के सचिव द्वारा भी कृषि निदेशक को 30 नवंबर को एक पत्र लिखकर 10 माह में रिक्त हुए सभी पदों की जानकारी पुनः ई अधियाचन के माध्यम से आयोग को उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए दिए जाए ताकि आयोग कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती का विज्ञापन जारी कर सके। और इसी का स्पष्टीकरण आज जो है बिल्कुल स्पष्ट हो गया कि जो नया ई अधियाचन है वह जो है, ये देखिए, जो कृषि निदेशालय के योगेश प्रताप सिंह जी द्वारा बताया गया कि ई अधियाचन उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को जो है 10 दिसंबर से पहले उपलब्ध करवा दिया जाए, जिसमें आज 4 दिसंबर ही है, तो इस हिसाब से बहुत माने इसी वीक में पहुंच जाएगा। और 906 का डाटा जो है वो आज डीडी लखनऊ द्वारा भेजा जा रहा है, मैं भेज दिया गया है। तो ये थी आज की अपडेट। और इसमें अभिनव मिश्रा जी बहुत सराहनीय कार्य, इनका हमेशा इनका कदम सराहनीय है कि ये लगातार जो है इस भर्ती को लेकर चाहे यूपी पीएससी जाना पड़ा, चाहे यूपी ट्रिपल एससी, चाहे कृषि निदेशालय, दौड़ते रहे। और इनके साथी अग्रणी साथी में ब्रजेंद्र कुमार पांडे जी और योगेश शुक्ला जी, निखिल शुक्ला जी, अमित शुक्ला, ऐसे ऐसे काफ़ी अन्य कैंडिडेट हैं, सभी का नाम मुझे नहीं मालूम है, लेकिन ये सभी इनके साथ लगातार मेहनत किए हैं। आज की वार्ता में देखिए अभिनव मिश्रा और निखिल शुक्ला जी जो है कृषि निदेशालय में देखिए बैठे हुए हैं और इन्होंने इस भर्ती के लिए अथक प्रयास किया है। और आपको एक महत्वपूर्ण बात बता दें कि चूंकि शासन की तरफ से ये दबाव है कि सबसे पहले लेखपाल भर्ती प्रक्रिया को जल्द से जल्द फाइनल किया जाए, तो लेखपाल भर्ती प्रक्रिया में आज लेखपाल की अंतिम डीबी थी, 4 तारीख को अंतिम डीबी डेट थी। डीबी आज समाप्त हो गई है और इस पर बहुत तेज़ी से कार्य चल रहा है। और लेखपाल रिजल्ट के बाद AGTA के विज्ञापन की भी बात शासन की तरफ से आई है। इस वजह से इतना पूर्ण उम्मीद है। अब तो 10 दिसंबर से पहले तो कोई बात नहीं है, 10 दिसंबर के बाद ही विज्ञापन आएगा और 10 दिसंबर के बाद में दिसंबर माह में ही उत्तर प्रदेश को जो है 8085 लेखपाल मिल जाएंगे। और जस्ट उसी के बाद AGTA की जो लगभग 5200 से 5400 पदों पर विज्ञप्ति भी आ जाएगी। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Okay, thank you.